Rajasthan ki janjatiyan एवं जनजातीय क्षेत्र से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऐतिहासिक दृष्टि से Rajasthan की कौन सी जनजाति योद्धा और प्रवीण धनुर्धर थी? Rajasthan की कौन सी जनजाति प्रवीण धनुर्धर थी? धनुर्धर थी भील जनजाति। सामाजिक सहकारी संस्था हेलरू Rajasthan की किस जनजाति से संबंधित है? हेलरू गरासिया जनजाति से संबंधित है। गरासिया जनजाति कौन कौन से जिलों में पाई जाती है? तो गरासिया जनजाति तीन जिलों में पाई जाती है। सबसे पहला है सिरोही, सिरोही, पाली, उदयपुर। तो ये मुख्य रूप से याद रखना कौन कौन से क्षेत्र है। तो, तो गरासिया जनजाति के तीन क्षेत्र है, सिरोही, पाली, उदयपुर। सिरोही के आबू रोड और पिंडवाड़ा तहसील में पाई जाती है। सिरोही में है आबू रोड, आबू रोड और पिंडवाड़ा तहसील में पाई जाती है, पिंडवाड़ा तहसील में। पाली में पाई जाती है बाली, पाली जिले के बाली में पाई जाती है। और उदयपुर में गोगुंदा और कोटड़ा तहसील में, उदयपुर के गोगुंदा, गोगुंदा और कोटड़ा तहसील, कोटड़ा तहसील। तो इनको याद रखना, सिरोही, पाली, उदयपुर। सिरोही का आबू रोड और पिंडवाड़ा तहसील, पाली का बाली तहसील, उदयपुर का गोगुंदा और कोटड़ा तहसील में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, बीजा व माला Rajasthan की किस जनजाति की शाखाएं हैं? बीजा व माला तो Rajasthan की सासी जनजाति की शाखाएं। तो बीजा और माला किस जनजाति शाखाएं हैं? तो ये जनजाति नहीं है, ये क्या है? ये जनजाति नहीं है, अनुसूचित जाति है, अनुसूचित जाति है बीजा व माला। तो ये सासी की है, लेकिन ये अनुसूचित, ये एससी में आती है। एसटी में आती है सहरिया और डामोर, ये एसटी में आती है, यानी कि जनजाति में आती है। कंजर भी एससी में आती है। गमेती निम्न में से किस जनजाति के लोगों का नेता होता है? गमेती, गमेती होता है भील जनजाति का। भील जनजाति का गमेती नेता होता है। हाथीमना नृत्य हाथी मना नृत्य किस जनजाति में प्रचलित है? भील जनजाति में प्रचलित है। कौन सी जाति है जो अपने आप को हिंदू कहती है लेकिन हिंदू धर्म के नियमों को नहीं मानती? मेर जाति। सहरीय जनजाति लोग अधिकतम किस ज़िले में पाए जाते हैं? डूंगरपुर, बांसवाड़ा, बारा, भीलवाड़ा। तो ये पाए जाते हैं बारह ज़िले में। बारह ज़िले में सत्तानवे पॉइंट चार परसेंट, सत्तानवे पॉइंट चार परसेंट शहरी जनजाति बारह ज़िले में पाई जाती है। राजस्थान में जनजातियों की संख्या की दृष्टि से दूसरे नंबर पर कौन सी है? तो पहले नंबर पर है मीणा। मीणा पहले नंबर पर है, दूसरे नंबर पर हो जाएगी भील। इस मानचित्र को देख करके बताना है कि कौन कौन सी जगह पर कौन कौन सी जातियाँ पाई जाती हैं। तो नंबर एक ये है, अलवर भरतपुर में सासी जनजाति पाई जाती है। तो भरतपुर में सासी जनजाति पाई जाती है, सासी। ये बारह है, बारह में शहरी जनजाति। तो सासी सहरिया और नीचे है डूंगरपुर। डूंगरपुर में भील जनजाति पाई जाती है और सिरोही में गरासी सिरोही में गरासिया जनजाति है। सिरोही, पाली, उदयपुर में गरासिया जनजाति पाई जाती है। तो इसके लिए ऑप्शन ऑप्शन तीन सही हो जाएगा। दक्षिणी Rajasthan ki janjatiyon में बडालिया का क्या अर्थ है? बडालिया का अर्थ होता है दो पक्षों के मध्य विवाह संबंध में मध्यस्थता करने वाला, भोपाजी से आशीर्वाद लेने की प्रथा, विवाह के अवसर पर पहना जाने वाला आभूषण, पुत्र जन्म के अवसर पर मनाया जाने वाला उत्सव। दो पक्षों के मध्य विवाह संबंध में मध्यस्थता करने वाला व्यक्ति होता है। कौन सी जाति अनुसूचित जाति नहीं है? तो इसमें गरासिया जनजाति है, गरासिया जनजाति है, बाकी सब अनुसूचित जाति है। भील क्षेत्र में बाबजी के नाम से किसको जाना जाता है? श्री माणिकलाल वर्मा, मोतीलाल तेजावत, भोगीलाल पंड्या। मोतीलाल तेजावत को बाबजी के नाम से जाना जाता है।
किस जनजाति का उल्लेख मत्स्य पुराण में मिलता है? मत्स्य पुराण में डामोर, गरासिया, भील, तो इसमें मीणा जनजातियों का मिलता है। राज्य में जनजातीय आबादी का सर्वाधिक केंद्रण युक्त संभाग है, तो कौन सा संभाग है? उदयपुर, जयपुर, कोटा, अजमेर। तो Rajasthan के दक्षिण में सबसे ज़्यादा जनजातीय पाई जाती है। तो Rajasthan के दक्षिण में जनजातीय पाई जाती है पचपन पॉइंट पचपन पॉइंट एक परसेंट के करीब ये Rajasthan के दक्षिण पाई जाती है। तो दक्षिण संभाग आता है कोट उदयपुर संभाग, तो ऑप्शन एक सही होगा। तो यहाँ देख सकते हैं कि आदिवासी जनजातियाँ सबसे अधिक कहाँ पे पाई जाती है? तो उदयपुर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, इनमें ज़्यादातर पाई जाती है। कौन सा नृत्य नाट्य रूप में किया जाता है? तो गैर गबरी नृत्य, गबरी नृत्य को नाटक के रूप में किया जाता है। और यह नृत्य गबरी नृत्य भील जनजाति का है। भील जनजाति का गबरी नृत्य नाटक के रूप में किया जाता है। तो ये क्वेश्चन most इम्पोर्टेंट है, वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट, क्योंकि यही सिलेबस के अंदर है, रीट के सिलेबस में। तो Rajasthan ki janjatiyan और प्रमुख आवास क्षेत्र है। तो सहरीय जनजाति, सहरीय जनजाति बारह में पाई जाती है। सहरीय जनजाति बारह, तो बारह मोस्ट इम्पोर्टेंट है, तो ये तीसरे नंबर का। गरासिया जनजाति उदयपुर, सिरोही और पाली में पाई जाती है दो। डामोर जाति पाई जाती है डूंगरपुर बांसवाड़ा में, डूंगरपुर बांसवाड़ा में डामोर जाति पाई जाती है। और मीणा, मीणा जनजाति पाई जाती है जयपुर दौसा में सबसे ज़्यादा पाई जाती है, जयपुर दौसा चार। तो इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा तीन दो एक चार। तीन दो एक चार कहाँ पे है? तीन दो एक चार यानी ऑप्शन तीन करेक्ट होगा, तीन दो एक चार। Rajasthan में सर्वाधिक संख्या किस जनजाति की पाई जाती है? तो सर्वाधिक संख्या किस जनजाति की पाई जाती है? तो मीणा की पाई जाती है, प्रथम नंबर पर है।
भील और गरासिया जनजाति में दापा का अर्थ क्या है? दापा भील और गरासिया दोनों जनजातियों में चलता है। तो दापा का अर्थ होता है कन्या पक्ष द्वारा वर पक्ष से, यानी कि वर पक्ष से कन्या के बदले धन लेना, वर पक्ष से कन्या के बदले धन लेना, तो यही है इसका दापा का अर्थ। कैरी भात की ओढ़नी किस जनजाति की स्त्रियों में लोकप्रिय है? तो आदिवासी महिलाओं में प्रसिद्ध है और मीणा में आदिवासी महिला, सॉरी कैरी भात की ओढ़नी भीलों में प्रसिद्ध है। मोरनी मोड़ना, मोरनी मोड़ना किस जनजाति से संबंधित है? भील, मीणा, गरासिया, सहरिया। तो यह मीणा जनजाति से संबंधित है और किसी जाति से संबंधित नहीं है मोरनी मोड़ना। फायरे फायरे किस जनजाति का रणघोष है? भील, गरासिया, डामोर, मीणा। तो भील जनजाति का है। धारी संस्कार Rajasthan की किस जनजाति में प्रचलित है? धारी संस्कार गरासिया, मीणा, सहरिया, भील। धारी संस्कार सहरिया जनजाति में पाई जाती है। बारां जिले के सहरिया जनजाति में धारी संस्कार पाया जाता है। Rajasthan के किस जिले में सहरिया जनजाति केंद्रित है? सहरिया जनजाति बारां जिले में केंद्रित है, अभी भी बताया था, बारां जिला। भील व गरासियों को एकत्रित करने के लिए संप सभा की स्थापना किसने की थी? संप सभा की स्थापना थी, की थी गोविंद गिरी ने। गोविंद गिरी ने संप सभा की स्थापना की थी। संप सभा की स्थापना अठारह सौ तिरासी में की थी भीलों में सामाजिक सुधार करने के लिए। निम्नलिखित में से कौन Rajasthan के प्राचीनतम निवासी है? मीणा, गरासिया, भील, बलाई। तो इसमें भील है। Rajasthan की कौन सी जनजाति राज्य के पूर्वी भाग में अधिक पाई जाती है? पूर्वी भाग में अधिक पाई जाती है मीणा, भील, गरासिया, सहरिया। तो सही आंसर होगा मीणा। तो ये थे हमारे कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना कैसा लगा आपको वीडियो। धन्यवाद।